हाँ हेलो दोस्तों, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास जो अकाउंट है वो आपका जनधन है या जनरल है, क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेरा जो अकाउंट है वो जनरल है या जनधन, क्योंकि जनधन वाले अकाउंट से आप जनरल की तरह यूज करना चाहते हैं तो वो नहीं हो पाता है, और जनधन जनरल वाले अकाउंट से आप जनधन की तरह यूज करना चाहते हैं तो वो नहीं हो पाता है, जिससे बहुत सारी परेशानियां झेलना पड़ता है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साल 2014 में प्रधानमंत्री Jandhan Yojna शुरुआत की थी। इस योजना का मकसद एक ही था कि देश की जो बड़ी आबादी है, जो पिछले सत्तर वर्षों से बैंकिंग से दूर थी, उन्हें इस योजना के जरिए बैंकिंग के प्रति उत्साहित करना था और देश के अर्थव्यवस्था से उसे सीधे तौर पर जोड़ना था। खासकर गाँवों को में बड़ी तेज़ी से लोगों का खाता खोला गया, जिसका नाम दिया गया प्रधानमंत्री जनधन खाता। इन खातों को खोलने के लिए जिन गाँवों में बैंक नहीं था वहाँ सीएसपी बनाया गया, अर्थात कस्टमर सर्विस पॉइंट, जिसका पूरा नाम है। इस योजना का खासियत है कि अगर आपको खाता खोलना है तो सिर्फ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो कोई अन्य दस्तावेज इसके लिए भी मान्य है, जैसे कि आपका PAN card, driving licence, Aadhaar card के अलावा जितनी भी आपके पास वैध प्रमाण पत्र है उससे भी आप खाता खोल सकते हैं। लेकिन बचत खाता में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बचत खाते में अगर आप खाता खोलते हैं तो आपको आधार कार्ड या पहचान पत्र के साथ साथ आपका पैन कार्ड लगाना अनिवार्य होता है, जबकि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ आप एक वैध पहचान प्रमाण देकर के आप खाता खुलवा सकते हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं कि बचत खाता और जनधन खाता के बीच जो डिफरेंस हमें पता करना है, यानी कि जो अलग-अलग है दोनों का क्राइटेरिया, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला, जनधन खाता सीएसपी में खुलता है, जबकि बचत खाता आपको बैंक ब्रांच में ही जाके खुलता है। दूसरा, बचत खाता में आधार कार्ड के साथ साथ पैन कार्ड भी लगाना अनिवार्य होता है, जबकि जनधन खाता में ऐसा बिल्कुल नहीं है, सिर्फ आप एक वैध पहचान प्रमाण दीजिए और आपका जनधन खाता खुल जाएगा। शुरू में जो पासबुक मिलता था वो जनधन खाता और बचत खाता दोनों का पासबुक सेम होता था, इससे हम पता नहीं लगा पाते थे कि मेरा जो खाता है वो जनधन खाता है या बचत खाता है। लेकिन अब इसे क्या किया कर दिया गया है कि जनधन खाता का जो पासबुक है उसे मॉडिफाई करके अब एक पेज के आकार का दे दिया गया है, यानी कि एक पेज पर आपके सारा बायोडाटा जैसे सी एफ, चाहे बैंक ब्रांच कोड, आपका अकाउंट नंबर, सारा कुछ लिखा रहता है। चौथा नंबर जो है, बचत खाता और जनधन खाता दोनों के पासबुक पर मोहर लगा रहता है। आप गौर से देखिएगा तो मोहर जरूर लगा रहता है। जनधन खाता पर आपका सीएसपी का मोहर लगा रहता है, जबकि बचत खाता पर आपका बैंक ब्रांच का मोहर लगा रहता है। सबसे डिफरेंस आपको पता करना है अगर पासबुक का, क्योंकि पासबुक पहले सेम ही आता था, तो ये दोनों चीज़ आप मोहर देख लीजिए। मोहर पर सीएसपी का आपका मोहर लगा हुआ है, मोहर देख लीजिए, मोहर अगर सीएसपी का लगा हुआ है तो आप इससे पता कर सकते हैं अपना बचत खाता, ये जनधन खाता। और बचत खाता पर आप मोहर अगर आप बैंक का देख लीजिए तो इससे आप पता कर सकते हैं। पाँचवें नंबर का आप एटीएम कार्ड से भी पता लगा सकते हैं कि मेरा कौन सा खाता है। जनधन खाते में अक्सर रुपए कार्ड ही जारी किए जाते हैं और बचत खाते में तो आपको मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड, कई तरह के कार्ड इशू किए जाते हैं। तो अब मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आप जनधन खाता और बचत खाता को पहचानने में आपको दिक्कत होगा। यही था वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।